Hare Krishna to everyone. आज के डे टू में आप सबका स्वागत है। जैसा आप सब डिवोटी जानते हैं, हम पढ़ रहे हैं बुक जिसका नाम है Raja Vidya. कल डे वन था और हमने चैप्टर नंबर वन पढ़ा और आज डे टू है, आज हम चैप्टर नंबर टू पढ़ेंगे। तो आप सब डिवोटीज से प्रार्थना है, जो जो जुड़ चुके हैं या जो जो बाद में इस रिकॉर्डिंग को सुनेंगे या जो जो बुक रीडिंग खुद से करेंगे, सब लोग अपनी अटेंडेंस कमेंट सेशन में जरूर दे दीजिएगा। लाइव चैटिंग में नहीं, कमेंट सेशन में। Okay, with your name, just an example Sarvesh Langar from Jammu and Kashmir. तो ये एक छोटी सी प्रार्थना। चलिए बिना समय गवाते हुए हम आज के सत्र को प्रारंभ करते हैं। इस सत्र में हम सिर्फ रीडिंग कर रहे हैं, किसी तरीके का लेक्चर नहीं है। तो आप अपने एंड से भी अपने पॉइंट्स जो आपको इंपॉर्टेंट लगता है वो हाईलाइट कर सकते हैं। हम भी कुछ पॉइंट्स को हाईलाइट जरूर करेंगे। So let us start today's session with the Mangalacharan first. ॐ अज्ञानं तिमिरन्दस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुर्मितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरुं वैष्णवं च श्रीरूपां सार्गजतं सहगण रघुनाथं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपद सहगण ललिता श्रीविशाखान्वितं स च। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपते गोपीश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो विष्णुपदाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमद्भक्तिवेदांत स्वामी निति नामिने। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. मुखं करोति वाचलं पंगुं लंघते गिरिं यत्कृपातं हम वंदे श्रीगुरुं दीनतारिणम्।
Hare Krishna to all of you in today's day two. तो Raja Vidya नामक पुस्तक पढ़ रहे हैं हम। आज अध्याय दो को हम पढ़ना शुरू करेंगे। सो, आज छोटा सत्र होने वाला कंपैरेटिवली फोर्टी मिनट्स का नहीं रहेगा। आज सिर्फ डे टू में अध्याय टू को ही पढ़ेंगे। <clears throat> डे थ्री से हम थोड़ी सी स्पीड को एक्सप्लेट कर सकते हैं। <clears throat> कृष्ण ने विश्व विशेष रूप से कहा है कि कृष्ण भावना अमृत की ये विधि सुसुखम है, अर्थात अत्यंत सुखद तथा अभ्यास करने में सुगम है। निसंदेह भक्ति की विधि अत्यंत सुखद है। हम वाग यंत्रों के साथ समुद्र ध्वनि में गाते हैं और उसे सुनकर कोई दूसरे व्यक्ति भी साथ हो लेता है। श्रवणम कीर्तनम, हाँ, उस संगीत का परमेश्वर से संबंध होना चाहिए, वह उनके यशोगान के लिए होना चाहिए। भगवत गीता का श्रवण भी भक्तिमय सेवा का अंग है और इसे सुनने के लिए अतिरिक्त इसे जीवन में उतारने की उत्सुकता होनी चाहिए। कृष्ण भावनामृत एक विज्ञान है, अतः इसे आंखें मूंद कर स्वीकार नहीं करना चाहिए। भक्तिमय सेवा की नौ विद्या बताई गई है: श्रवण, कीर्तन, स्मरण, अर्चनम, वंदनम। सेवा, भगवान का सेवक बनना, उनसे मैत्री रूप संबंध स्थापित करना तथा उन्हें अपना सर्व सर्वस्व अर्पण करना। इन सब का पालन करना सुगम है और इन्हें प्रसन्नता पूर्वक संपन्न करना चाहिए। निसंदेह यदि कोई ये सोचे कि भगवत गीता तथा hare krishna मंत्र तो हिंदू पद्धति के अंग है और इस कारण से उसे ये स्वीकार्य ना हो तो वह गिरजाघर में जाकर गायन कर सकता है। इस विधि तथा उस विधि में कोई भेद नहीं है। अभिप्राय ये है कि चाहे वह किसी भी विधि को अपनाए उसे भगवत भावनामय होना चाहिए। भगवान ने तो भगवान ना तो मुस्लिम है, ना हिंदू और ना ईसाई, वह ईश्वर है। ना ही हमें हिंदू मुस्लिम या ईसाई समझना चाहिए, ना ही हमें हिंदू ना मुस्लिम ना ईसाई समझना जाना चाहिए। ये तो शारीरिक उपाधियां हैं। हम सब विशुद्ध आत्मा हैं, परमेश्वर के अंश हैं। ईश्वर पवित्र है और हम पवित्र हैं, हम भी पवित्र हैं। फिर भी हम किसी ना किसी तरह से भवसागर में आ गिरे हैं और उसकी तरंगों के उछाल के साथ हम भी कष्ट पाते हैं। वास्तव में हमें भौतिक क्लेश रूपी इन उताल तरंगों से कुछ लेना देना नहीं है। हमें मात्र यही प्रार्थना करनी चाहिए, हे कृष्ण कृपया मुझे बचा लें। जो ही हम कृष्ण को भूल जाते हैं तो ही माया के महासागर को वहां पाते हैं और उसकी जकड़ में आ जाते हैं। इस भवसागर से बच्चे बच निकलने के लिए hare krishna महामंत्र का जप करना अति महत्वपूर्ण है। hare krishna hare krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, hare rama hare rama राम राम हरे हरे।
इस भवसागर से बच निकलने के लिए hare krishna महामंत्र का जप अत्यंत महत्वपूर्ण है। ये शब्द ध्वनि कृष्ण से अभिन्न है। कृष्ण शब्द की ध्वनि तथा मूलभूत कृष्ण एक है। जब हम hare krishna का जप और नृत्य करते हैं, निस्संदेह हम ये कह सकते हैं कि लेकिन मैं उनके देख नहीं सकता, किंतु हम उन्हें देखने पर इतना बल क्यों देते हैं? हम सुनने यानी कि श्रवण पर इतना बल क्यों नहीं देते? दर्शन, स्वाद, घ्राण, स्पर्श तथा श्रवण, ये सब उन ये सब अनुभूति तथा ज्ञान के उपकरण हैं। हम एकमात्र देखने पर ही इतना बल क्यों देते हैं? एक भक्त कृष्ण के दर्शन नहीं करना चाहता, वह तो कृष्ण के श्रवण मात्र से संतुष्ट रह जाता है। यदा कदा दर्शन हो सकते हैं, किंतु श्रवण को भी हम कम महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण नहीं समझना चाहिए। ऐसी अनेक वस्तुएं हैं जिन्हें हम सुनते हैं किंतु देख नहीं पाते, जैसे कि पवन हमारे कानों के पास से सरसराता हुआ निकल सकता है और हम उसे सुन सकते हैं और हम उसे सुन सकते हैं, किंतु पवन को देखने की कोई संभावना नहीं है। क्योंकि सुनना है, श्रवण का अनुभव देखने दर्शन की अपेक्षा कम महत्वपूर्ण अथवा प्रामाणिक नहीं होता, अतः हम ध्वनि के माध्यम से कृष्ण का श्रवण करते हुए उनकी उपस्थिति का अनुभव करते सकते हैं। श्री कृष्ण स्वयं कहते हैं, मैं न तो अपने धाम में हूं, न ध्यान मार्ग योगी के हृदय में, अपितु जहां मेरे शुद्ध भक्त गायन करते हैं मैं वहां वास करता हूं। जो ही जो जो हम आगे बढ़ जाते हैं, हमें कृष्ण की उपस्थिति की अनुभूति होने लगती है। ऐसा नहीं है कि हम कृष्ण से ही वस्तु प्राप्त करते हैं, वस्तु ही प्राप्त करते हैं और उन्हें कुछ भी अर्पित नहीं ना करें। हर व्यक्ति ईश्वर से कुछ ना कुछ लेता रहता है, तो उन्हें हम कुछ क्यों ना दें। हम कृष्ण से ना जाने कितना प्रकाश, वायु, भोजन, जल आदि लेते रहते हैं। यदि कृष्ण ये संसाधन प्रदान ना करे तो कोई जीवित नहीं रह सकता। क्या हम प्रेम, क्या ये प्रेम है कि बदले में कुछ कभी कुछ दिए बिना लगातार लेते ही रहो, लेते ही रहो? प्रेम का अर्थ है लेना और लेने के साथ ही देना। यदि हम किसी से कुछ ले, बदले में कुछ भी ना दे, तो ये प्रेम नहीं हुआ, ये तो शोषण है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कृष्ण को कभी कुछ अर्पित किए बिना ही हम भोजन करते रहे। भगवद गीता में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मे भक्ति प्रयच्छति तद अहम भक्ति उपहारतम अश्नामि प्रयत्नात्मना।
यत् करोषि यदश्नासि यज्जुजोषि तदसि यत् यत् तपस्यसि कौन्तेय तत्कुरुष्व मदर्पणम्। यदि कोई प्रेम तथा भक्ति के साथ मुझे पत्र, पुष्प, फल, जल प्रदान करता है तो मैं उसे स्वीकार करता हूँ। हे कुंती पुत्र, तुम जो कुछ करते हो, जो कुछ खाते हो, जो कुछ अर्पित करते हो या दान देते हो या और जो भी तपस्या करते हो, उसे मुझे अर्पित करते हुए करो। भक्ति साधन में देने और लेने के अतिरिक्त मनुष्य को सारे दुख अथवा अपने गोपनीय समस्या को भी कृष्ण को अर्पित करना होता है। उसे निवेदन करना चाहिए, हे कृष्ण, मैं इस तरह कष्ट भोग रहा हूँ, मैं भौतिक भोग के तरंगित सागर में गिर गया हूँ, कृपया मुझे उबारे। अब मेरी समझ में आ गया है कि इस भौतिक जगत के साथ मेरा कोई लेना देना नहीं है। मुझे यहाँ पर इस प्रकार से डाल दिया गया है जैसे मैं अंध महासागर में फेंक दे गया हूँ। भले ही मैं अंध महासागर के साथ अपनी पहचान ना बना सकूं, किंतु मैं इसकी उथल पुथल का शिकार हूँ। वास्तव में मैं आध्यात्मिक स्फुलिंग हूँ, आपका ही एक अंश। दुर्भाग्य की बात यह है कि इस सागर के साथ अपनी पहचान करते हुए इसकी तरंगों को रोकने का प्रयास करना चाहते हैं। हमें इन तरंगों को रोकने का प्रयास नहीं करना चाहिए, ऐसा कर पाना संभव नहीं है। प्रकृति के नियम अनुसार समुद्र की लहरों का आना जाना चालू रहेगा। केवल मूर्ख मनुष्य ही अपने आप को इस संसार के साथ अनुकूल बनाने का प्रयत्न करते हैं, किंतु असली समस्या है इससे छुटकारा कैसे पाए। जो लोग इसके अनुकूल बनने का प्रयास या प्रयत्न करते रहते हैं और कृष्ण की ओर कभी नहीं मुड़ पाते, वे जन्म मृत्यु के सागर में निरंतर फंसते रहते हैं। अश्रद्धान पुरुषः धर्मस्यास परन्तप अपरा अप्राप्य मम निबन्धते मृत्यु संसारवत्मनि। 9.3 भगवद गीता। हे शत्रु विजयी अर्जुन, जो इस भक्तिमय सेवा के पथ में श्रद्धाहीन है वह मुझे प्राप्त नहीं कर सकता। वह इस भौतिक सागर में बारंबार जन्म मृत्यु के लिए लौटते रहते हैं। परिभाषा के अनुसार धर्म वह है जो हमें ईश्वर के साथ जोड़े। यदि वह हमें ईश्वर से जोड़ने में सक्षम नहीं है तो वह धर्म ही नहीं है। धर्म का अर्थ है ईश्वर की खोज करना, ईश्वर का ज्ञान प्राप्त करना, ईश्वर के साथ संबंध स्थापित करना, यही धर्म है। जो लोग भक्तिमय सेवा में लगे रहते हैं वह कृष्ण अथवा ईश्वर के लिए कर्म करते हैं। चूंकि इस प्रकार ईश्वर के साथ संबंध बनता है, अतः कृष्ण भावनामृत एक धर्म है। धर्म को निर्मित कर पाना संभव नहीं है। वास्तविक धर्म तो किसी अधिकृत स्तोत्र से आना चाहिए और ये स्तोत्र या तो ईश्वर है या उनके प्रतिनिधि। धर्म को ईश्वर का विधान कहा गया है। किसी व्यक्ति के लिए संभव नहीं है कि वह राज्य के विधान का निर्माण कर सके। विधान होता है, विधान होता है और वह सरकार द्वारा बनाया जाता है। कोई भले ही अपने समाज के लिए कुछ उपनियम बना ले, किंतु इन्हें भी राजकीय नियम द्वारा अनुमोदित होना होता है। इसी प्रकार यदि हम धर्म संबंधी नियमों नियम बनाना चाहते हैं तो वैदिक प्रमाण के द्वारा उसकी स्वीकृति होनी चाहिए। कुछ टेक्निकल आ रहा है। हाँ ठीक है। भगवत गीता भी धर्म है। रामानुजाचार्य, माधवाचार्य, विष्णु स्वामी, चैतन्य महाप्रभु, शंकराचार्य आदि बहुत से महान अधिकृत व्यक्तियों ने भगवत गीता का धर्म के श्रेष्ठ नियमों के रूप में और कृष्ण का पूर्ण पुरुष भगवान कृष्ण के रूप में स्वीकार किया है। इसमें कोई संशय नहीं है। पाश्चात्य देशों में भी भगवत गीता को महान दर्शन ग्रंथ के रूप में स्वीकार किया जाता है और अनेक पाश्चात्य विद्वान और दार्शनिकों ने भी इसका अध्ययन करके इस पर टीकाएं लिखी हैं। विद्वानों तथा आचार्यों द्वारा स्वीकृत प्राप्त होने पर भी कुछ ऐसे लोग हैं जो भगवत गीता को स्वीकार नहीं करते और इसमें श्रद्धा भी नहीं रखते। वह इसे प्रमाण के रूप में तो मानते ही नहीं, क्योंकि वह सोचते हैं ये कृष्ण नामक किसी व्यक्ति की भावुक अतिशयोक्ति है। इसलिए उपयुक्त श्लोक में कृष्ण कहते हैं, जो लोग भगवत गीता को प्रमाण नहीं मानते उनका उनके साथ कोई संबंध नहीं होता, और चूंकि उनके उनका कोई संबंध नहीं रहता अतः वे जन्म मृत्यु के चक्र में फंसे रहते हैं। अप्राप्य मम निबंधते मृत्यु संसार वर्तमाने। संसार अर्थात जन्म मृत्यु के चक्र में फंसे होने के कारण इसकी कोई गारंटी नहीं कि अगले जीवन में उन्हें भगवत गीता समझने की ऐसी सुविधा अवश्य प्राप्त। यह आवश्यक नहीं जो कोई अगले जन्म में मनुष्य बने या अमेरिका, भारत अथवा या इसी ग्रह पर ही जन्म ले, इसकी कोई निश्चित कोई निश्चितता नहीं है। ये तो हमारे कर्म पर निर्भर करता है। जन्म मृत्यु के पथ पर चलते हुए जन्म लेते हैं, कुछ काल तक जीवित रहते हैं, दुख या सुख भोगते हैं और फिर इस शरीर को त्याग कर किसी माँ के गर्भ में प्रवेश करते हैं, और चाहे मनुष्य रूप में या पशु रूप में या दूसरा शरीर धारण करने की तैयारी करते हैं, ताकि हमारे ताकि बाहर आकर हम फिर से कर्म प्रारंभ कर सके। यही मृत्यु संसार वर्तमिन वर्तमनी कहलाता है। यदि कोई इस मार्ग से बचना चाहे तो इसे कृष्ण भावनामृत को अपनाना चाहिए। जब युधिष्ठिर महाराज से पूछा गया कि संसार में सबसे अधिक आश्चर्यजनक वस्तु कौन सी है, तो उन्होंने उत्तर दिया कि प्रतिदिन प्रतिक्षण लोग लोग मरते रहते हैं, फिर भी प्रत्येक व्यक्ति यही सोचता है कि मृत्यु नहीं होगी। प्रत्येक क्षण हम ये अनुभव करते हैं कि सारे जीव मृत्यु के मंदिर में जा रहे हैं। मनुष्य, कीड़े, पशु, पक्षी सभी जा, जा रहे हैं। इसलिए संसार मृत्यु लोक कहलाता है। प्रतिदिन इतने शोक संदेश प्रकाशित होते हैं और यदि हम चाहे तो कब्र कब्रिस्तान या शमशान भूमि में जाकर इनकी पुष्टि कर सकते हैं। इतने पर भी प्रत्येक व्यक्ति यही सोचता है कि मैं किसी भी तरह जीता रहूंगा। प्रत्येक व्यक्ति पर मृत्यु का नियम लागू होता है, फिर भी कोई इसको गंभीरता से नहीं लेता। यही माया है। ये सोचकर कि हम अमर हैं, हम मनमाने ही करते रहे और सोचते हैं कि हम कभी भी पकड़े नहीं जाएंगे, ये जीवन विवादग्रस्त है और मोह का महान अंधा अंधकारमय भाग है। हमें गंभीर बनना होगा और समझना होगा कि मृत्यु हमारी प्रतीक्षा कर रही है। ये हम ये, ये हमने ये मुहावरा सुना है, मृत्यु का के समान सुनिश्चित, एज श्योर एज डेथ। इसका अर्थ यही है कि इस संसार में मृत्यु ही सर्वाधिक निश्चय सत्य है, इससे कोई बच नहीं सकता। जब मृत्यु आती है तो हमारा घमंड पूर्ण दर्शन या हमारी बड़ी बड़ी उपाधियां साथ नहीं जाती या ना, साथ नहीं देती। उस समय हमारा शक्तिशाली और बलिष्ठ बलिष्ठ शरीर तथा हमारा मस्तिष्क जो कभी किसी भी की परवाह नहीं करते पराजित हो जाते हैं। उस समय दिव्यांश जीवात्मा भौतिक प्रकृति के वश में हो जाता है और प्रकृति हमें ऐसा शरीर प्रदान करती है तो हम कृष्ण से जी चुरा सकते हैं। यदि हम इस खतरे को उठाना नहीं चाहते तो फिर कृष्ण हमारी सहायता करने के लिए आएंगे। तो इसी के साथ आज का जो चैप्टर नंबर टू था वो समाप्त हुआ। आशा करता हूं कि आप सबने रीडिंग तो किया ही है और साथ ही साथ अपना अटेंडेंस भी दिया है। तो इसकी एक समरी जो हम पढ़ते हैं वो साथ ही जो आप ग्रुप में जुड़े हैं या यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में देखेंगे तो डिस्क्रिप्शन में पाएंगे इस चैप्टर का समरी, तो आप उससे भी एक थोड़ा सा रिकॉल कर सकते हैं ये क्या इस चैप्टर में लिखा गया है। तो आज के इस डे टू सत्र में हम इतना ही रखेंगे। तो इस पुस्तक के अध्ययन करने का अर्थ या उद्देश्य यही है कि हम ज्यादा से ज्यादा दिव्य ज्ञान को अपने जीवन में स्वीकारें और मनुष्य जीवन के कर्तव्यों को समझे। जैसा कि इस चैप्टर टू के सारांश को भी देखें तो यहाँ पे भी वही बताया, जो सीरियसनेस सीरियसनेस के साथ इस कृष्ण भावनामृत को लेता है तो भगवान भी उसके सहायक बनते हैं। अगर कोई सीरियसनेस के साथ आगे नहीं बढ़ना चाहता या भगवान के भगवत गीता का अध्ययन नहीं करना चाहता तो भगवान भी भगवत गीता में पुष्टि करते हैं कि भगवान उसको उस रूप से सहायता नहीं करते जिस तरीके से भक्त को करते हैं। हालांकि भगवान पक्षपात नहीं करते हैं, जिस प्रकार से भक्त को धूप देते हैं उसी प्रकार से अभक्त को भी, जिस प्रकार से वर्षा हो या किसी और तरीके के रिसोर्सेज हो प्रोवाइड करते हैं डिवोटीज को, भक्तों को, वैसे ही नॉन डिवोटीज भक्तों को भी प्रदान करते हैं। लेकिन जब बात आती है कृपा बरसाने की, जो कृपा के लिए कार्य कर रहा है, प्रयास कर रहा है, भगवान भी उसी पे वो कृपा बरसाते हैं। तो आज के डे टू में हम इतना ही रखते हैं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. Jagat Guru srila prabhupada की जय।